कल वेडनेसडे 13 अक्टूबर को किस प्रकार से आपको इंट्राडे स्टॉक में ट्रेड करना है, हम लाए हैं आपके लिए 5 ज़बरदस्त स्टॉक जिनको आप कल ट्रेड कर सकते हैं और वो स्टॉक्स आपको अच्छा रिटर्न दे के जाएंगे। तो इस वीडियो पर बने रहिए, इस वीडियो को पूरा देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। सबसे पहले स्टॉक से हम स्टार्ट करते हैं, जो स्टॉक है टाटा स्टील का। इस स्टॉक में आप देख सकते हैं ये स्टॉक अब ट्रेंड को फॉलो कर रहा है लगभग 4 दिन से। इस स्टॉक में आप कल किस प्रकार से ट्रेड करेंगे ये हम देखते हैं। अभी जो चार्ट लगा हुआ है इस पर वो 15 मिनट का लगा हुआ है। इसको कल किस प्रकार से ट्रेड करना है, इसका क्या स्टॉप लॉस होगा, क्या सपोर्ट होगा, क्या रेजिस्टेंस होगा, इसको हम देखते हैं। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, अगर ये स्टॉक कल इसी लेवल के आसपास खुलता है और टाइम बिताने के साथ साथ ऊपर निकलता है तब आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं। अगर ये स्टॉक नीचे की तरफ ओपन हो तो आप इसको इग्नोर करें ट्रेड करना। अगर ये हमारी कंडीशन के ऊपर इधर पे कहीं पे खुलता है तो आप इसको ट्रेड कर सकते हैं, बाय करके इसको ट्रेड कर सकते हैं। अगर टाइम बिताता है इधर पे और रेंज का ब्रेकआउट होता है तो इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि ये स्टॉक एक रेंज बना के चल रहा है ऊपर की तरफ। आप इसको देख सकते हैं जो रेंज बना के चल रहा है, ये इधर पे इसकी रेंज बन रही है, इस रेंज को देख सकते हैं। अगर ये स्टॉक इधर पे भी ओपन होता है और टाइम बिताने के बाद नीचे की तरफ आता है तब आप इसको सेल करके ट्रेड कर सकते हैं। तो आखिर इस स्टॉक को इस प्रकार से ट्रेड कर सकते हैं। जो आपका स्टॉप लॉस होगा इधर पे होगा, अगर आप बाय करते हैं ट्रेंड लाइन के नीचे होगा, अगर आप सेल करते हैं ट्रेंड लाइन के ऊपर की तरफ आपका स्टॉप लॉस होगा। तो कल कुछ इस प्रकार से इस स्टॉक को आप ट्रेड कर सकते हैं। बाकी वेट कीजिए, सबसे पहले रेंज बनने दीजिए, रेंज का जब ब्रेकआउट हो तभी आप ट्रेड लीजिए। तो अब हम बात करते हैं अगले स्टॉक की। अगला जो स्टॉक है वो है महिंद्रा एंड महिंद्रा। इस स्टॉक में भी आप देख सकते हैं लगभग 4 दिन से ये स्टॉक अप ट्रेंड को फॉलो कर रहा है और ऊपर की डायरेक्शन में चल रहा है। तो इस स्टॉक को आपको इस प्रकार से ट्रेड करना है। जो हमारी चार्ट पर टाइम फ्रेम लगा है वो 15 मिनट का लगा हुआ है। तो कल इसको किस प्रकार से आपको ट्रेड करना है, कल आप इधर पे देख सकते हैं। अगर कल मार्केट इस लेवल के आसपास ओपन होता है और टाइम बिताने के साथ साथ ऊपर की तरफ निकलता है तो आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं। अगर ये नीचे की तरफ ओपन होता है तो आप इसको ट्रेड करना इग्नोर कीजिए। अगर ये ट्रेंड लाइन के ऊपर खुलता है और टाइम बिताने के बाद ऊपर की तरफ निकलता है तब आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं। ये स्टॉक भी आपको ज़बरदस्त रिटर्न दे के जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आप इसको ट्रेड कर सकते हैं और आपका स्टॉप लॉस इस ट्रेंड लाइन के नीचे रख सकते हैं। तो हमारे दो स्टॉक ये हो गए, इनको इस प्रकार से ट्रेड कर सकते हैं हम। अब हम अगले स्टॉक को देखते हैं।
अगला जो स्टॉक है सन फार्मास्यूटिकल, इस स्टॉक में आप किस प्रकार से ट्रेड करेंगे कल के लिए, तो हम इसको देखते हैं। अगर ये स्टॉक इस रेजिस्टेंस के ऊपर ओपन होता है इधर पे और टाइम बिताने के साथ ऊपर की तरफ निकलता है तो आपको पहला टारगेट जो देखने को मिलेगा वो 1145 का मिलेगा और जो दूसरा टारगेट देखने को मिलेगा वो आपको मिलेगा 1158 का। ये टारगेट आपको पोजिशनल ट्रेड में देखने को मिलेगा। तो कुछ इस प्रकार से आप इसको ट्रेड कर सकते हैं अगर ये इसके ऊपर ओपन होता है। अगर ये इधर पे ओपन होता है और टाइम बताने के बाद ऊपर की तरफ निकलता है तब आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं और आपका पहला टारगेट इस लेवल के आसपास हो सकता है। और अगर ये ट्रेंड लाइन के नीचे की तरफ खुलता है तो आप इसको ट्रेड करना इग्नोर कीजिए और इसको पोजिशनल में आप रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, क्योंकि जब इसका ब्रेकआउट होगा तब आपको इस स्टॉक में अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा ऊपर की तरफ। तो आखिरकार ये स्टॉक भी ज़बरदस्त है ट्रेड करने के लिए। चौथा जो स्टॉक है वो है अडानी एंटरप्राइज। इसको भी आप देख सकते हैं लगभग 3 दिन से ये एक ट्रायंगल बना रहा है, ऊपर नीचे की तरफ ये एक सपोर्ट का काम कर रहा है। इस लेवल पे लगभग 3-4 बार इस सपोर्ट को रिटेस्ट करके बार बार ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा है और ऊपर की तरफ ये लेवल रेजिस्टेंस की काम कर रहा है। अगर कल ये स्टॉक इस लेवल के ऊपर ओपन होता है और टाइम बताने के बाद ऊपर की तरफ निकलता है तब आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं और इसमें अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं। बाय करने के लिए इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये स्टॉक लगभग अप ट्रेंड में है लगभग 5-7 दिन से, तो इस स्टॉक में जो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है वो ऊपर की है। तो कुछ इस प्रकार से आप इसको ट्रेड कर सकते हैं। अगर ये ऊपर की तरह ओपन होता है और रेंज बनाने के बाद ऊपर की तरफ निकलता है तब आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं और आपका स्टॉप लॉस स्ट्रेंड लाइन के नीचे होगा। तो कुछ इस प्रकार से आप इसको ट्रेड कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं आखिरी स्टॉक की। आखिरी जो स्टॉक है वो है ICICI bank का। अगर ये स्टॉक ऊपर ओपन होता है तभी आप ये इसमें ट्रेड कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार से अगर ये गैप अप ओपन होता है इस रेजिस्टेंस के ऊपर या फिर रेजिस्टेंस के ऊपर ओपन होता है और रेंज बनाने के बाद ऊपर की तरफ निकलता है तब आपको जो टारगेट मिलेगा वो मिल सकता है 981 का। तो इसको आप पोजीशन में भी ट्रेड कर सकते हैं और इंट्राडे में भी ट्रेड कर सकते हैं। बाकी इसकी जो कंडीशन है वो यही है कि जब ये इस रेजिस्टेंस के ऊपर ओपन होता है और टाइम बताने के बाद जब ऊपर की तरफ निकलता है तब आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं। आखिर अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को जितना ज़्यादा शेयर हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।